भैया आजकल जमाना चल रहा है पब्लिक का, जिसने इसको जीत लिया समझ लो बॉक्स ऑफिस को जीत लिया। gadar 2 आई 22 साल पुरानी यादों पे पानी फेर दिया। हकीकत में फिल्म गदर 1 की 10% बराबरी नहीं कर सकती, लेकिन फिल्म को घंटा फर्क नहीं पड़ा क्योंकि पब्लिक इसके साथ खड़ी है, बॉक्स ऑफिस के पीछे पड़ी है। इसीलिए 3 दिनों में 150 करोड़ का सपना जो शायद खुद फिल्म बनाने वालों ने भी नहीं देखा होगा, वो हकीकत में बदल चुका है। लेकिन क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपसे बोलूं ये तो सिर्फ trailer है, अगले महीने ऐसा धमाका होगा जिसका शोर gadar 2 से भी 10 गुना तेज सुनाई देगा। इस न्यूक्लियर बॉम्ब का नाम है jawan, shahrukh khan 2.0 की दूसरी कमबैक फिल्म, वो भी प्रॉपर मास अवतार में, जिसका आजकल काफी फैशन चल रहा है। आपने देखा होगा पिछले कुछ दिनों में काफी लोग gadar 2 वर्सेस OMG 2 को लेकर बात नहीं कर रहे हैं, जो एक्चुअली में क्लैश हुआ। लोगों का पूरा ध्यान है gadar 2 वर्सेस पठान वाले नैरेटिव को क्रिएट करने में। ये sunny deol को shahrukh khan के अगेंस्ट खड़ा करना चाहते हैं। अच्छी बात है जब बॉलीवुड के दो बड़े एक्टर्स पब्लिक को वापस लेकर आते हैं थिएटर में, लेकिन मुझसे अगर आप पर्सनली पूछोगे तो gadar 2 के नाम में से अगर आप गदर को हटा दोगे ना तो शायद थिएटर में आने वाली भीड़ 10% भी नहीं बचेगी। कड़वी बात लेकिन सच है भैया। जबकि shahrukh khan पठान 2 नहीं बना रहे हैं, वो दूसरी फिल्म jawan लेकर आए हैं और उसका क्रेज पिछली वाली से भी बहुत ज्यादा है। इसका ताजा सबूत बन के आया है फिल्म से नया नया गाना chaleya, जो काफी लंबे इंतजार के बाद फाइनली रिलीज हो चुका है। इंतजार सिर्फ शाहरुख का नहीं था, लोग SRK प्लस Arijit Singh वाला मैजिक फील करने के लिए तड़प रहे थे। सच सच बोलूं या फिर झूठ सुनना चाहते हो? झूठ तो यही होगा कि गाना परफेक्ट है, जैसा सोचा था उतना अच्छा लगा, Arijit Singh is back वगैरह वगैरह। लेकिन सच फिर से थोड़ा कड़वा है यार। एक्चुअली jawan का फर्स्ट song और 2nd song दोनों थोड़े से एवरेज रह गए। विजुअल्स में देखो shahrukh khan गाने का एक्स फैक्टर है, इस बात में कोई शक नहीं है। वो अपनी फिल्म के टाइटल jawan को एकदम सही प्रूव कर रहे हैं। ये बंदा ऐसा लग रहा है टाइम मशीन में बैठ के पीछे जा रहा है अपनी एज के साथ। shahrukh khan का स्क्रीन प्रेजेंस मैजिक है कंप्लीटली। लेकिन इसके अलावा मैं और क्या अच्छा बोलूं मुझे समझ ही नहीं आ रहा ऑनेस्टली। गाने का हाइप SRK के नाम से बना था, लेकिन लोग सेटिस्फाई नहीं होंगे। सबसे बड़ी कमजोरी यही है कि जो गाना हमने सुना वो याद किसी को नहीं होगा। चाहो तो ट्राई करके देख लो, लिरिक्स आपके दिमाग में बैठेंगे ही नहीं। यही सेम मिस्टेक पिछले song जिंदा बंदा के साथ भी हुई थी, वहां भी ऐसा लग रहा था jawan का ओरिजिनल song तमिल था, उसको बस हिंदी में डब कर दिया। मेलोडी अच्छी है song की, इस बात में कोई डाउट नहीं है, लेकिन बस अच्छा फील होता है, वो कुछ समथिंग स्पेशल या फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल नहीं है। और सोचो वो गाना कितना ऑर्डिनरी होगा जिसके सिंगर में Arijit Singh का नाम लिखा होने के बावजूद भी आपका दिल शिल्पा राव की आवाज पे ज्यादा आ जाए। सच बोलो शिल्पा राव का पार्ट और nayantara ये ज्यादा अच्छा नहीं लगा आपको सुनने में? फ्रेंकली उनकी आवाज ज्यादा कैची है इस गाने में। भाई मैंने तो एक्सपेक्ट किया था गेरुआ टाइप का गाना, shahrukh khan plus Arijit Singh in a romantic song, ये बॉलीवुड का नंबर 1 कोलैबोरेशन है। चलो कम से कम जालिमा के लेवल का ही सुना देते तब भी मजा आ जाता। कम से कम जो सुना वो याद तो रहना चाहिए, गुनगुनाने में आसानी होती है। वैसे यार अभी इतनी जल्दी ये बात बोलनी चाहिए या नहीं पता नहीं, बट anirudh का म्यूजिक फर्स्ट टाइम काफी ऑर्डिनरी लग रहा है मुझे किसी फिल्म में। अभी जेलर आई है ना, उसमें रजनी सर ने कमबैक किया इन मास सिनेमा, एक बार जाके उसका म्यूजिक सुनना, तब anirudh का असली टैलेंट समझ आएगा आपको। मुद्दे की बात यह है कि jawan के trailer के बाद जो हाइप बना था ना फिल्म का, वो 2 सॉन्ग्स रिलीज होने के बाद भी वैसे का वैसा है, 1% भी ऊपर नीचे नहीं हुआ।
जिंदा बंदा और chaleya दोनों सॉन्ग्स को आप सुन लो और भूल जाओ, इससे फिल्म के हाइप को मुझे नहीं लगता कुछ खास फायदा पहुंचने वाला है। बट जैसा मैंने वीडियो की शुरुआत में बोला, jawan पब्लिक की फिल्म है, वहां shahrukh khan खुद बैठे हैं। 7 सितंबर को आंधी आएगी सुनामी बॉक्स ऑफिस पे। प्लीज gadar 2 जैसा हाल मत कर देना बस फिल्म का। sunny deol and Gadar franchise के नाम पे भीड़ लगाने से सिनेमा को क्या मिला? कुछ नहीं। ठीक वैसे ही पठान और shahrukh khan के दम पर jawan को बेचने की कोशिश करोगे तो पाप लगेगा भैया। चलो बताओ फटाफट, ये नया गाना फ्रॉम jawan कितना कठिन कितना आसान। अरिजीत प्लस एस आर के, ये नाम दिमाग में सोचो तो क्या यही गाना एक्सपेक्ट किया था आपने? वैसे gadar 2 वर्सेस jawan, क्या बोलती पब्लिक 2023 में सबसे ज्यादा हल्ला कौन सी फिल्म का होने वाला है? जोश और होश दोनों से जवाब देना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.